तो पूरे देश की निगाहें टिक गई हैं कि अब supreme court में ayodhya मसले पर क्या होगा। इस बीच गाहे बगाहे ऐसी आवाजें भी आती हैं कि इस पर अध्यादेश आना चाहिए, ऐसी बातें भी आती हैं कि इस पे कानून लाया जाना चाहिए। लेकिन इस बीच मैं आप सभी लोगों से एक चीज पूछना चाहूंगा, क्या आप जानते हैं कि ayodhya आज भी इस देश को बहुत कुछ सिखा सकती है? राजा राम की नगरी इस देश के लिए आज भी एक बहुत बड़ा प्रेरणा स्रोत बन सकती है। क्या आपको इस बात का अंदाजा है कि सदियों से जो राजा राम इस देश के लिए मार्गदर्शक बनकर रहे हैं, आज भी उनकी नगरी इस देश को एक अच्छा रास्ता दिखा सकती है? अब आप सोच रहे होंगे कैसे? मैं अपना निजी अनुभव आपको यहां पर बताना चाहूंगा। मैं ayodhya कई बार गया हूं और ayodhya में मैंने काफी रिपोर्टिंग भी की है। अब मैं आपको बताना चाहूंगा बड़ी हैरान करने वाली बात। क्या आप जानते हैं कि ayodhya एक मिसाल है पूरे भारतवर्ष के लिए हिंदू और मुस्लिम के बीच में जो एकता है उसकी? क्या आपको पता है कि पूरा भारतवर्ष ayodhya से सीख सकता है कि कैसे इस देश में सेक्युलरिज्म आ सकता है? इसके उदाहरण मैं आपको बताता हूं। सबसे पहली चीज, ayodhya में जो रामलला हैं उनके कपड़े एक मुसलमान यानी बाबू खान साहब वो सीते हैं, वो बनाते हैं। सोचिए आप। अच्छा, ये वो बाबू खान हैं जिनको बकायदा हनुमान मंदिर के जो महंत हैं उन्होंने एक मस्जिद दी है उसका रखरखाव करने के लिए, उसको अच्छी तरीके से बनाने के लिए, क्योंकि वो जो मस्जिद है वो हनुमान मंदिर की उस जमीन में आती है। एक और रोचक बात, इस मामले में जो एक मुस्लिम पक्षकार हैं, वैसे तो एक और भी हैं, लेकिन इस मामले में जो एक मुस्लिम पक्षकार हैं उनके बेटे की शादी में बकायदा ये महंत गए थे। बाबू खान साहब ने जब रोजा इफ्तार रखा तो उनके यहां काफी सारे महंत आए। बड़ी रोचक बात मैं आपको बताना चाहूंगा, जितने भी ये साधु संत हैं, ये खड़ाऊ जो पहनते हैं, ये वहां पर कई मुस्लिम परिवार हैं वो बनाते हैं। अब आप सोचिए, जिस ayodhya की हम बात कर रहे हैं उसमें ऐसे कितने तमाम उदाहरण हैं जो बताते हैं कि ayodhya में Hindu muslim ekta जो है वो अपने आप में एक मिसाल है। अब इस सब के बाद आप मुझे बताएं, क्या इस ayodhya से हमें अच्छी चीजें नहीं सीखनी चाहिए? क्या इस ayodhya से हमें इस देश की एकता को आगे नहीं बढ़ाना चाहिए? बस इतना ही कहूंगा, हम सभी को राजा राम की इस नगरी से राजा राम के आदर्शों का पालन करते हुए देश में एकता लाने का प्रयास करना चाहिए।